इस वीडियो में हम लोग Mouse Event तथा Mouse Listener के बारे में पढ़ेंगे। पिछले वीडियो में हम लोग इवेंट हैंडलिंग के कुछ बेसिक कॉन्सेप्ट्स को समझे थे तथा एक सिंपल प्रोग्राम भी बनाए थे जिसमें हम लोग इवेंट्स को हैंडल किए थे और वो सब इवेंट बटन के द्वारा जनरेट होता था। बटन को हम लोग क्लिक करते थे और जो फ्रेम का बैकग्राउंड जो था वो चेंज होता था। इस वीडियो में जो इवेंट होगा वो माउस से जनरेट होगा। जैसे पहले हम लोग बटन दबा दबा करके इवेंट जनरेट करते थे और इस वीडियो में हम लोग माउस को जब क्लिक करेंगे या फ्रेम पे हम लोग क्लिक करेंगे तो वहाँ से इवेंट जनरेट होगा। तो चलिए अब हम लोग एक प्रोग्राम देखते हैं जिसमें हम लोग Mouse Event और Mouse Listener के बारे में पढ़ेंगे। अभी आप अपने स्क्रीन पे एक प्रोग्राम देख सकते हैं। यहाँ पे हम दो पैकेज इंपोर्ट किए हैं, ए डब्ल्यू टी और ए डब्ल्यू टी इवेंट। यहाँ पे एक क्लास है Mouse Event हैंडलिंग और उसी तरह का हम एक यहाँ पे कंस्ट्रक्टर बनाए हैं जो कि एक टाइटल लेगा और वो टाइटल यहाँ से पास किया जा रहा है। और फिर इस फ्रेम का भी साइज हम लोग जो फ्रेम बनाया है उसका साइज सेट कर रहे हैं, फ्रेम को विजिबल ट्रू कर रहे हैं। और ये title grid layout demo program या फिर यहाँ पे हम लिख सकते हैं Mouse Event हैंडलिंग प्रोग्राम और ये टाइटल जो है वो सेट होगा। यदि हम अभी इस एप्लीकेशन को रन करेंगे तो आप देखिएगा यहाँ पे फ्रेम तो बना है लेकिन यहाँ पे बटन क्लिक करने से कोई भी एक्शन यहाँ पे अभी नहीं हो रहा है, क्योंकि यहाँ पे हम लोग कोई भी यहाँ पे कंपोनेंट ऐड नहीं किए हैं, केवल कंटेनर है। कंटेनर यहाँ पे फ्रेम है और इसका टाइटल देख सकते हैं आप जो अभी हम लोग सेट किए हैं Mouse Event हैंडलिंग प्रोग्राम, वो आप देख सकते हैं। तो चलिए हम लोग यहाँ पे हम mouse handling, mouse event generate करते हैं और Mouse Listener भी इसमें लगा करके फिर माउस कैप्चर कैसे होता है वो हम लोग देखेंगे। जो सबसे पहला काम यहाँ पे हम लोग करेंगे वो हम यहाँ करेंगे इम्प्लीमेंट करेंगे। सबसे पहले इम्प्लीमेंट्स Mouse Listener, और जब हम Mouse Listener को इम्प्लीमेंट करेंगे तो इसका हर जो एब्स्ट्रैक्ट मेथड है वो हमको इम्प्लीमेंट करना पड़ेगा। आप देख सकते हैं जब हम यहाँ क्लिक किए तो यहाँ पे हमको बहुत सारा यहाँ पे एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स इसका मिला। यहाँ पे मेथड है, सबसे पहले माउस क्लिक करेंगे तो क्या करना है, माउस प्रेस करेंगे, माउस रिलीज करेंगे, माउस इंटर होगा, माउस एग्जिट होगा, ये सब हम लोग वन बाय वन देखेंगे। सबसे पहले हम लोग ये जो कोड इसमें जो आया है, जो थ्रो एरर थ्रो करेगा, इसको हम लोग क्लीन करते हैं। और जब ये क्लीन हो गया हम लोग यहाँ आ सकते हैं और सबसे पहले हम लोग इस जो यहाँ पे एक आप देखिए यहाँ पे हम लोग वेरिएबल बनाए हैं इंटीजर एक्स और वाई इन टाइप और एक मैसेज स्ट्रिंग बनाए हैं। चलिए सबसे पहले इस मैसेज को इनिशलाइज करते हैं। मैसेज में हम लोग माउस ऑपरेशन लिख दिए हैं और इस फ्रेम में जो फ्रेम है उस पर हम लोग Mouse Listener ऐड कर रहे हैं। तो इसके बाद यदि हम चाहते हैं कि हम बटन क्लिक करें, माउस जब दबाएं हम लोग माउस बटन क्लिक करें तो कुछ काम हो तो हम लोग ये ऐसे बट माउस क्लिक में लिख सकते हैं। चलिए हम लोग यहाँ पे कुछ कोड लिखते हैं। जैसे यहाँ पे हम कोड यहाँ पे लिखे हैं, जब हम माउस को क्लिक करेंगे कब, कहाँ पे, फ्रेम पे, फ्रेम मेरा कंटेनर है, जब कंटेनर पे हम लोग क्लिक करेंगे तो कंटेनर का बैकग्राउंड कलर जो होगा वो रेड हो जाएगा और फिर एक्स का वैल्यू जहाँ पे क्लिक किए हैं उसका एक्स का वैल्यू और जहाँ पे क्लिक किए हैं उसके वाई का वैल्यू। फिर यहाँ पे मैसेज जो हम लोग ये वेरिएबल यहाँ बनाए हैं स्ट्रिंग टाइप का, उसमें हम लोग इनिशलाइज कर रहे हैं माउस क्लिक्ड एट एक्स का जो वैल्यू है और वाई का जो वैल्यू है। ये आपको एक्स वैल्यू और वाई वैल्यू बताएगा कि माउस कहाँ पे क्लिक हुआ। तो क्या दो काम करेगा, सबसे पहले बैकग्राउंड कलर रेड करेगा और फिर मैसेज प्रिंट करेगा यहाँ system dot output dot print line में आप देख सकते हैं। चलिए अभी इसको रन करते हैं। रन कीजिए इस प्रोग्राम को। अभी आप अपने स्क्रीन पे देख सकते हैं ये प्रोग्राम रन कर रहा है। जब भी हम इस पर क्लिक करते हैं तो बैकग्राउंड कलर रेड हुआ और यहाँ पे आप आउटपुट में देख सकते हैं mouse click at one two eight and one zero eight. ये वन टू एट एक्स का वैल्यू है और वन जीरो एट जो है वो वाई का वैल्यू है। यदि हम किसी दूसरे लोकेशन पर क्लिक करेंगे तो एक नया मैसेज आप देख सकते हैं। बैकग्राउंड कलर भी चेंज हो रहा है लेकिन रेड के बाद रेड आ रहा है, वो पता नहीं चल रहा है। आप देख सकते हैं एक्स और वाई का वैल्यू बार बार चेंज हो रहा है क्योंकि हम माउस इधर उधर अलग अलग लोकेशन पे क्लिक कर रहे हैं। उसी तरह यदि आप चाहते हैं कि ये जो काम हो रहा है वो माउस क्लिक होने पे हो रहा है, यदि आप चाहते हैं कि नहीं माउस जब ही फ्रेम पे जाए तो ये काम हो जाए, तो हम लोग यहाँ पे इस कोड को नहीं लिखेंगे बल्कि हम लोग लिखेंगे माउस इंटर्ड में लिख देंगे। इस कोड को यहाँ पे ला दिए हम लोग माउस इंटर्ड के अंदर में, और जब हम प्रोग्राम को रन कराएंगे और जब भी हम लोग माउस को लेकर जाएंगे फ्रेम पे और ये काम होगा। देखिए रेड हुआ और हम क्लिक नहीं किए फिर भी ये काम हुआ, यहाँ पे आप देख सकते हैं। यदि आप चाहते हैं, अभी आप देख क्या रहे हैं कि हम जब फ्रेम के ऊपर जा रहे हैं या फ्रेम के ऊपर क्लिक कर रहे हैं तब ये काम हो रहा है। यदि हम चाहते हैं कि नहीं फ्रेम के ऊपर कोई कंपोनेंट हो और उस कंपोनेंट पे हम क्लिक करें या फिर उस कंपोनेंट के ऊपर माउस जाए तब ये काम हो, जो ये यहाँ पे बैकग्राउंड कलर या फिर जो मैसेज आ रहा है। यदि आप ये करना चाहते हैं तो चलिए हम लोग थोड़ा सा यहाँ पे चेंज करेंगे। ये अभी भी सेम रहेगा, माउस इंटर्ड में ही रहेगा, या फिर हम लोग माउस क्लिक में इसको लेकर के आ जाते हैं। माउस क्लिक में हम इसको रखते हैं इस कोड को और यहाँ पे हम लोग थोड़ा सा चेंज करेंगे। सबसे पहले हम लोग इसको कमेंट कर लेते हैं और यहाँ पे कुछ कोड लिखते हैं हम लोग। तो हम लोग यहाँ पे लिखे लेआउट हम लोग सेट कर दे रहे हैं इस फ्रेम पे नल, मतलब कोई लेआउट नहीं। एक लेबल बना रहे हैं हम लोग, लेबल पे लिख दे रहे हैं क्लिक मी, और उस लेबल का लोकेशन हम लोग जब हम लोग नल लेआउट जब अप्लाई करते हैं तो हमको बाउंड सेट करना पड़ता है कि लेबल वो कहाँ रखना है। तो यहाँ पे लेबल का हाइट वेट टेन टेन और इस सॉरी लेबल का ये एक्स और वाई लोकेशन और फिर इसका हाइट और विड्थ लेवल का हम लोग यहाँ सेट कर रहे हैं। फिर लेबल को हम लोग फ्रेम पे ऐड कर रहे हैं और फिर इस लेबल पे जो लेबल है इस पे हम लोग Mouse Listener लगा रहे हैं। पहले हम लोग देख, आप यहाँ देखिए, पहले हम लोग ये लेबल पे नहीं था बल्कि फ्रेम पे था। अभी हम लोग label dot add mouse listener लगा रहे हैं, यानी इस लेबल पे हम लोग जब क्लिक करेंगे तो माउस क्लिक पे आएगा और ये काम होगा। चलिए हम लोग इसको रन करते हैं और आप देख सकते हैं यहाँ लेबल है और जब हम लोग लेबल पे क्लिक करेंगे तो ये कलर चेंज हो रहा है और मैसेज भी साथ में मेरा आ रहा है। तो आप इस प्रोग्राम में समझे कि कैसे हम लोग Mouse Event को कैप्चर कर सकते हैं, Mouse Listener का कैसे यूज़ करते हैं। आप इस प्रोग्राम में यह पढ़ें। उम्मीद करते हैं आप ये अच्छी तरह समझ गए होंगे। Thank you.